दोस्तों Guinness Book of World Record या किसी भी तरह के रिकॉर्ड को अपने नाम कराना एक बड़ी उपलब्धी होती है लोग विस्वी रिकॉर्ड बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और जब विस्वी रिकॉर्ड बनाने के लिए आपको उचाई का सामना करना पड़े तो मामला थोड़ा पेचीदा हो जाता है क्योंकि उचाई किसी की भी जान ले सकती है इतनी उची जगाहों पर केवल एक गलती आपको मौत के मुँमें धकेल सकती है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ साथ ऐसे ही बेहत कतरनाक और जान लेवाई स्टंट के बारे में जिनने देखकर आपके भी पैर कापने लगेंगे तो मैं हूँ आपका दोस्त दक्ष और आप देख रही हैं अमेजिंग टॉप फाइव रॉक क्लाइमबिंग एलेक्स जे होनल्ड एक अमेरिकन रॉक क्लाइमबर है जिनोंने अपनी पहली चड़ाई योशे मीतेयल कैप्टियन पर पूरी की थी 32 साल के एलेक्स ने इस 3000 फिटूची पहाडी को केबल 3 घंटे और 56 मिनट में पार कर लिया था वो भी बिना किसी रसी और सुरक्चा के अगर आप इस पहाडी को देखें तो सच में ये किसी के भी होश उड़ाने के लिए काफी है और इस तरह से रॉक क्लाइमबिंग करना एक बेहत जानलेवा काम है जिसमें हर साल कई लोग मारे भी जाते हैं लेकिन यदि इंसान को अलक्स की तरह अपने उपर भरोसा हो तो वो सांत मन से इस तरह की खतरना क्लाइमबिंग करने में भी महरत हासिल कर सकता है इसकी ओन दी एल्च दोस्तो जो व्यक्ति इस वीडियो में स्की कर रहा है उसने ये साबित कर दिया कि उसके होसले इस तिल जासे मजबूत है जब उसने इस बेहद ऊची पहाड़ी पर इसकी की थी और आप देख सकते हैं कि ये उचाई कितनी है अगर यहां से कोई व्यक्ति गिरे तो उसकी लास भी मिल पाना मुस्किल है ये पहाड़ी 14,692 फिट उची है जो यूरोप की कुछ सबसे उची पहाड़ियों में से एक है और इस दिल दहला देने वाले इस टंट को करना वाकई एक जबाज के अलावा कोई भी नहीं कर सकता रोप वाकिंग दोस्तो रोप वाकिंग आपने बहुत से सरकसों में देखी होगी लेकिन इस तरह की खतरनाक और जान लेबा रोप वाकिंग शायद आप जिंदगी में पहली बार देखें ये वीडियो एक फ्रेंच मैन की है जिसका नाम सेबेश्टियन मॉंटेज है और उसने इस वीडियो को अपने फेस्बुक पेज पर अप्लोड किया था जिसे देख कर किसी के भी पसी ने चूट सकते है उन्होंने दो इंच चौड़ी इस टील केबल पर बिना किसी सेप्टी के इस दिल दहला देने वाले स्टंट को पूरा किया था और भिना सेप्टी केबल इस इस टंट को करने का मतलब है कि यदि महां उनसे हलकी सी भी चूखो थी तो वो सीधे हजारों फिट नीचे खाई में जागिर थे विंग सूट थ्रू नैरो केव अलेक्जैंडर पॉली नाम के इस सक्सन है दुनिया में अपना दबदबा बनाने के लिए कुछ ऐसा किया जिसे देख कर किसी के भी होस उड़ सकते हैं अलेक्जैंडर ने इस इस टंट को करने के लिए एक ऐसी पहाडी को चुना जो केबल दो मीटर चौड़ी थी और उसे धाई सो किलो मीटर प्रती घंटे की रफ्तार से उस दो मीटर चौड़ी दरार से निकलना था ये इस टंट इसलिए बेहत खतरनाक था क्योंकि यहाँ अगर उनकी कालकुलेशन में थोड़ी सी भी गलती होती तो उनका सरीर किसी चटान से जाटक राता और उनके चीथड़े उड़ जाते लेकिन उन्हें अपने उपर भरोसा था जिस वज़ा से उन्होंने इस खतरनाक श्टंट को भी कर दिखाया एसकेप फ्रॉम वासिंग मसीन वासिंग मसीन के अंदर गोल गोल घूमना यकीनन कोई अच्छा आइडिया नहीं है लेकिन प्रॉफेशनल एसकेप आटिस्ट रिक मैस विले ने अपने हाथ और पैरों को हतकडियों से बांद कर वासिंग मसीन में जाने का फैसला किया और बिना किसी की साहता के अपनी हतकडियां खोल कर वासिंग मसीन से बाहर आने का चैलेंज एसेप्ट किया इस स्टंट के दौरान रिक को वासिंग मसीन में गोल गोल घूमते हुए हतकडियां खोलनी थी और बाहर भी आना था इस दोरान उनके उपर काफी सारा क्लीनर और वासिंग पाउडर भी डाल गया था जिससे उन्हें इस काम को करने में और ज़्यादा परिशानी हो लेकिन काफी समय तक मशक्कत करने के बाद आखिरकार रिक ने इस इस्टेंट को पूरा किया और वो अपनी हतकडिया खोलते हुए वासिंग मसीन से बाहर आ गए जो सच में बहर शॉकिंग था एक्स्ट्रीम पारकर इस आदमी ने सांसे रोक देने वाली धाई सो मीटर उची क्रेन पर इस इस्टेंट को फिल्माया था जो क्रेन के सभी संक्रे हिस्सों पर चल रहा था और अपनी जान को जोगिम में डालते हुए इस इस्टेंट को फिल्मा रहा था और आप समझ सकते हैं कि ये कोई समझदारी भरा काम बिल्कुल भी नहीं था क्या आप कभी कुछ ऐसा कर सकते हैं कमेंट जरूर करें सर्फिंग एट 100 फिट वेव दोस्तो गैरेट मैकने मेरा एक अमेरिकन प्रोफेशनल बिग वेव सर्फर है जिनने इनके वर्ल्ड रिकॉर्ड की वज़ा से जाना जाता है जब इनोंने पुर्तगाल में एक बहुत बड़ी लहर पर सर्फिंग की थी और ये मौत के मूँ से बाहर आये थे लेकिन अब इनोंने 100 फिट उची सुनामी की लहरों पर सर्फिंग करते हुए अपना ही रिकॉर्ड तूर दिया है और इस इस्टंट को देख कर हर कोई हैरान रह जाता है दोस्तों आप सभी का क्या मानना है इन लोगों के बारे में कमेंट जरूर करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए मेरे साथ आकर तक इस वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद